इन तस्वीरों को देखने के बाद आप भी यही कहेंगे, घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही। ये लिरिक्स आपने सुनी होंगी, लेकिन Vande Bharat Express, जिसे भारत की नई पीढ़ी की रेल कहा जा रहा है, ट्रेन सिस्टम कहा जा रहा है, उस पर ये लिरिक्स भी सूट हो रही हैं, क्योंकि एक हफ्ते बाद ही इस ट्रेन का ये हाल हो गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस Vande Bharat Express की शुरुआत की थी, अब उसका ये हाल है। ये तस्वीरें अहमदाबाद के पास ही मणिनगर स्टेशन के करीब से आई है, क्योंकि ये ट्रेन एक हादसे का शिकार हो गई है। Vande Bharat Express के सामने भैंसों का एक झुंड आ गया था, जिससे टकराने की वजह से ट्रेन का ये हाल हो गया। हादसे में ट्रेन जो है उसको कहें कि यात्रियों को ट्रेन को कुछ उस तरह का नुकसान नहीं पहुंचा, लेकिन जो ट्रेन का इंजन है, आगे का जो हिस्सा है उसको नुकसान हुआ है और ट्रेन के अगला हिस्सा जो कहें वो खुल गया है, वो बाहर गिर गया। आप देख रहे होंगे वीडियो में आपको नजर आ रहा होगा कि कैसे उसके अगले हिस्से जो हैं वो टूटकर अलग हो गए हैं। और ये जिस मेटल का बना है वो तस्वीरों में देखकर ऐसा लग रहा है कि वो दरअसल प्लास्टिक फाइबर का बना हुआ है। आप देखें टीन शेड बनाने में या कुछ इस तरह के निर्माण में जो इस्तेमाल होता है फाइबर टीन या प्लास्टिक, उसका जो इस्तेमाल होता है उसी तरह का ये नज़र आ रहा है। देखने में बहुत मजबूत ट्रेन लगी, बहुत ही दमदार लगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 30 सितंबर को इसे लॉन्च किया था, हरी झंडी दिखाई थी और फिर ये कहा जा रहा था कि भारत के ट्रेन इतिहास में ये एकदम मील का पत्थर साबित होगा और नई पीढ़ी की ट्रेन होगी जिसमें तमाम सुविधा होंगी। लेकिन इस जो हिस्से ने, ट्रेन के अगले हिस्से ने ये साबित कर दिया कि ये ट्रेन जो है वो अंदर से खोखली है, क्योंकि फाइबर के हिस्से टूटकर अलग हो गए हैं। अब इसमें जो सफ़र करने वाले लोग होंगे उनको ये डर हमेशा बना रहेगा कि कहीं वाह जिस जगह पर वो बैठे हैं, जिन कंपार्टमेंट्स में वो बैठे हैं, वो भी इस फाइबर की तरह तो नहीं है कि वो अलग हो जाएंगे, क्योंकि इससे गंभीर सुरक्षा का सवाल भी खड़ा हो गया है, लोगों में आशंका भी खड़ी हो गई है। सवाल ये भी है कि ट्रेन के डिज़ाइन को बनाते हुए ट्रेन जो मजबूती मांगती है वो इसके अगले हिस्से में क्यों नहीं दी गई। वहाँ फाइबर की जैसे आप देखें कि बहुत ही कच्चा निर्माण होता है कि बस से काम चलाऊ कुछ है, टेम्पररी काम कर दिया जाए, आगे टीन लगा के, शेड लगा के, फाइबर लगा के उसको ढक दिया जैसे हम लोग ढक देते हैं कई बार, वैसा ही नज़र आ रहा है कि बस उसको ढक दिया गया है, एक शेप दे दी गई है और उसको ऐसा लग रहा है कि वाह क्या शानदार ट्रेन बना दिया है। Vande Bharat Express नाम भी इतना शानदार है। भारत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो ये कहते हैं कि वो कभी ट्रेन में चाय बेचा करते थे, उन्होंने ट्रेन का लॉन्च किया तो लोग बड़े खुश हो गए कि देखिए क्रांतिकारी काम हुआ है, नई पीढ़ी की ट्रेन आ गई है। लेकिन इस हादसे ने गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं कि ट्रेन का ऐसा डिजाइन क्यों बनाया गया, इसकी लागत में कमी करने के लिए क्या ये काम किया गया है कि ये इस इस तरह का घटिया मटेरियल जो है वो इस्तेमाल किया कि सिर्फ भैंस के झुंड से टकराने की वजह से उसका अगला हिस्सा खुलकर अलग हो गया। वीडियो में आप देखें कि जो ट्रेन के चालक हैं या रेलवे के कर्मचारी हैं वो उसको उठा भी रहे हैं, दिखा भी रहे हैं, तो जिससे ये समझा जा सकता है कि ये बहुत मजबूत नहीं है, कम से कम जो हिस्सा टकराया वो अलग ही हो गया, जबकि ट्रेन बहुत मजबूती मांगती है। वैसे इसमें पैसा बहुत खर्च किया गया है। जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक जो 16 बोगी की Vande Bharat express है उसको बनाने में ये 2018 का आंकड़ा है जिसकी लागत के हिसाब से बताया गया है, उसके मुताबिक 106 करोड़ रुपए यानी एक अरब से भी ज़्यादा रुपए इस ट्रेन को बनाने में खर्च हुआ है। और उस ट्रेन के अगर ऐसी तस्वीरें सामने आती हैं, ऐसे वीडियो सामने आते हैं, तो उससे लोगों को एक खतरा भी महसूस होगा कि ये आखिर हुआ क्या है। गनीमत ये भी है कि ट्रेन के बाकी हिस्से ठीक हैं, सलामत हैं, लेकिन उसमें यात्रा करने वाले लोग डरे हुए थे और अब जो उसमें यात्रा करेंगे उनको भी डर लगेगा। तो ये मटेरियल इस तरह का इस्तेमाल करके भी एक आशंका जाहिर की गई, लोगों में एक डर हो गया है कि यार ये ट्रेन के साथ क्या हुआ, क्योंकि ज़रूरी होता कि ट्रेन को मजबूत बनाया जाता, उसका डिज़ाइन अच्छा बनाया जाता, मजबूती दी जाती, लेकिन सिर्फ ट्रेन के झुंड से टकराने की वजह से ट्रेन के अगर इस तरह से परखच्चे अलग हो जाते हैं तो फिर भला उस ट्रेन की सुरक्षा पर कैसे भरोसा किया जाएगा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं, अब उस पर लोग मीम शेयर कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि ये क्या हुआ, आपने तो अभी इसका उद्घाटन किया था, ये खोखली ट्रेन बना दी है। तरह तरह के लोग मीम शेयर कर रहे हैं उस पर, आ, कहें कि मजाक भी उड़ा रहे हैं, उस पर मीम शेयर कर रहे हैं। लेकिन एक गंभीर सवाल ज़रूर खड़ा हो गया है कि ऐसा हुआ तो हुआ क्यों? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये शुरुआत तो की, लेकिन क्या इसकी इस तरह से जांच पड़ताल नहीं की गई थी कि ये ट्रेन में इतना आ, कहें कि लो क्वालिटी का मटेरियल क्यों इस्तेमाल किया गया? ये सवाल ज़रूर खड़ा होता है। इस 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 पूरी खबर पर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताएं और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगले किसी वीडियो में मुलाकात होगी दोस्तों।